आज मैं जीवन के वो पांच सूत्र आपको देता हूँ अगर आपने इसे सही से अमल किया, धरण किया तो मैं दिस्वास दलाता हूँ आपका कल्याण होगा और आप बहुत आगे चले जाएं क्या सूत्र दिहां दें? पहला मेरा सूत्र है सिक्षा सिक्षा वो सिरनी का दूद है बोधिशत्व भावा साब डॉक्टर वियार अम्बेटकन में का है कि सिक्षा वो सिरनी का दूद है जो पिएगा वो दाढ़ेगा और जो नहीं पिएगा वो जानवनों की तरह आवाज करेगा इसलिए याद रखना आप कुछ भी करें कैशे भी अपने बच्चों को पढ़ाए अगर आप अपने बच्चों को अच्छी सिक्षा नहीं दे सकते हैं तो जाद रखना जिंदगी में कभी भी कोई बड़ा काम नहीं कर सकते हैं दूसरा संदे से हमारा संसकार चाहे जितनी अच्छी सिक्षा दिला देना अगर बच्चों को अच्छी संसकार आप नहीं देंगे तो ये बच्चे आपको बढ़ापे में आपका सम्मान नहीं करें और मैं हजारों लाखों परिवारों को रोज देखता हूं जिन्होंने अपने बच्चों को बहुत पढ़ाया तरे तरे की डिगरियां दिला दी लेकिन आज उन्हें बुड़ापे पर सम्मान नहीं मिल रहा है इसलिए मेरा अन्रोध है कि सिक्षा के साथ साथ आप अपने बच्चों को संसकार भी दे और तीसरा मेरा संदेश है शंगती चाहे जितनी अच्छी सिक्षा दिला देना चाहे जितने अच्छी संसकार दिला देना कुछ नहीं होने बाला है जब तक अपने बच्चों की आप संगती पर ध्यान नहीं देंगे और संगती ऐसी चीज है कि अगर बुरे लोगों की संगती हो जाए तो बुरा इंसान हो जाता है और अच्छे लोगों की संगती हो जाए तो अच्छा इंसान हो जाता है यह ध्यान रखना होगा आपको आपकी सिक्षा, आपके संसकार तभी आपके काम आएंगे जब आपके बच्चों की अच्छी संगती होगी और बच्चे अच्छी संगती तब कर सकते हैं जब माबाप की अच्छी संगती होगा इसलिए ध्यान दें तीन सूत्र हमने पताए है सिक्षा, संसकार, संगती, चौथा एक्ता मैं देखता हूँ आज कल घरों की, परिवारों की, गाउं की, सहरों की, देश की एक्ता हैं बिखंडित हो रही है लोग जाती के नाम पर, लोग काले और गोरे के नाम पर, बर्ग भेद के नाम पर, उंच नीच के नाम पर, तरह तरह की जातियों के नाम पर बढ़ते चले जा रहे है याद रखना मैंने बस पक्षियों में इतनी एक्ता देखी है जिनकी मिशाल मैं आज आपके सामने देना चाहता हूँ मद मक्षियों की मैंने एक्ता देखी है जंगली जानवरों में हमने एक्ता देखी है पांच साथ सियारे खटे हो जाते हैं और एक सेर को मार गिराते हैं क्यों? क्योंकि सियारों की एक्ता है आज मैं चाहता हूँ कि मेरा देश, मेरा समाज समाज में रह रहे सभी लोग एकता के साथ रहें घर परिबार में एकता रहे एकता को धरड़ करना पड़ेगा पहला संदेश था सिक्षा संसकार, संगती और एकता, चार संदेश हो गए पांच मा संदेश है मेरा व्यक्तिकत पहचान जिस व्यक्तिकी व्यक्तिकत पहचान नहीं होती वह आदमी किसी काम का नहीं होता इसलिए आप प्रियास करें इस संसार में अगर आपको जनम मिला है ये साठे तीन हंद की काया मिली है तो आप कुछ ऐसा कारई करें जिससे आपकी पहचान बनने और संसार के जिस गरस्त व्यक्ति ने इन पांच सिद्दान्तों का पालन कर लिया तो मैं दावे के साथ कहता हूँ वह व्यक्ति संसार में बहुत आगे निकल जाएगा तो रोकने बाला नहीं हो सकता तो याद कर लिए सिक्षा, संसकार, संगती, एकता और ब्यक्तिकत पहचान ये पांच सूत्र हैं, ये सूत्र सवी के लिए है इस दुनिया में रहरे जितने भी मनुष्य हैं चाहे जिस धर्म के हों, चाहे जिस जाती के हों, चाहे जैसा वो खाना खाते हों ये शब के लिए हैं, इनका पालन करना है और संसार में, इस बहुत इकबादी संसार में हमें आगे बढ़ना है मैं फिर आपके बीच आता रहूँगा, बहुत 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 धन्यवाद